एक ओल्ड मैन और एक यंग लड़की ये दोनों बातरूमें फ़र्ज जाते हैं ओल्ड मैन एक जनरलीस था और इसके इंटर्वीवे लड़की लेना चाहती थी पर इसके इंटेंशन कुछ अलगी थे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको मैंट्री नाइंटीन एटीसेवन ही 2011 की एक फ्रेंच मूवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ ये काइंड ओफ हैंग आउट मूवी है तो इसके कन्वेसेशन को आप रिलाक्स करकर कुछ खाते हुए एंजॉय कर सकते हो तो बिना किसी दरीक है एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन क्यारेक्टर को जिसका नाम है मिगेल इसे एक होटेल में व्राइट करता देख सकते हैं ये नूस्पेपर के लिए व्राइट करते हैं और ये बहुत ही फेमस जो हमारी और एक main character है इसका नाम है एंजला आज मेगल का इंटेव्यू लेना चाहती थी वह भी अच्छे से राइट करना चाहती है एक अच्छी जनरलीच बनना चाहती है मेगल एंजला को कुछ order विगरा करने के लिए गहता है उसने बहुत पहले एक आतमे के बारे में आर् तो इस थे मेगल गयता है एक जगह पर अगर तुम 25 एरस तक काम करो तो सिर्फ एक दूसरे को मारना ही बाकी रहता है मेगल है बहुत स्टेट फॉरॉड उसे जोचाई होता है इसके बारे में बोल देता है इस टाइप का गारेक्टर है एंगला ने कोका कोला ओर गया था इसक की डेत हो जाए तो इसका ब्लेम इस सारी चीजों में equally distribute हो जाएगा एंजला ने अपने राइटिंग मिगेल को दिखाने के लिए लाई हुई थी जो मिगेल को इतनी जादा पसंद नहीं आती वो गहता है तुम्हारा आर्टिकल बहुत जादा लॉंग है अगर तुम्हें पुब्लिश होना है तो यह ज़रा short होना चाहिए एंजला ने मिगेल की राइटिंग स्टाइल भी copy की थी तो गहता है तुम्हारी राइटिंग स्टाइल ज़रा यूनिक होनी चाहिए तुम्हारे वर्स लोगों को पिंच करने चाहिए तब ही आर्टिकल परफेक्ट बनता है वर्राइट कैसे करना है कोई भी सिखा नहीं सकता यह अंदर से आना चाहिए यही रीजन था एंजला ने अपने कॉलेज में वर्राइटिंग के कोई भी लेसन लिये नहीं थे क्योंकि यह सिखाय नहीं जा सकता बात करते होग मिगेल ने एंजला को अपने पास बुला ल उसे कहता है इंटर्विव लेते वक्त हमारे बीच कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं आना चाहिए ये वहाँ पर पोचे मिगेल एंजला को टी वेगरा देता है यहाँ पर अलग-अलग पेंटिंग्स पड़ी हुई थी तो मिगेल कहता है पेंटिंग ये आर्ट फार्म मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप पेंटिंग करते हो उसके बाद भी कलर्स को स्मेल कर पाते हो फीजिकली इसे एंजॉय कर पाते हो पर राइटिंग का उस तरीके से कुछ भी नहीं है एंजेला ने ग्लासेस लगाय थे तो उसने ओ निकाल लिया उसके बाद उससे किस कर लेता है इसके बाद मिगेल ने का ये आज कल मुझे किसिंग में कोई भी इंट्रेस नहीं है जैसा age वरता गया वैसे interest चला जाता है उसने फिर उसे कपड़े निकालने के लिए खए उसका मानना था कि Angela उसे कुछ सिखने वाली है तो उसके बदले में उसे भी कुछ मिलना चाहिए वो उसे clearly बोल देता है कि मुझे जो चाहिए कि मैंने तुमें clearly बता दिया है इसे जाए तुम और कुछ भी expect नहीं कर सकती है इसका मतलब यह नहीं कि तुम talented नहीं हो पर physically में तुम से attracted हूँ आज कल मैं किसी भी लड़की को seduce नहीं कर पाता जब young था तब की बाद अलग थी अगर आज एंजला के साथ उसका कुछ हुआ तो इसके बारे में वो लिखने वाला है एंजला को ज़रा uncomfortable लगा तो यहां से वो चली जाती है थोड़ी देर में mind change करकर फिर से वो वापस आगे उसने अपने कपड़े निकाले मिगल ने अपने friend की color लेकर उसके body पर वो draw करता है इनके बीच में अब तक physically कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद एंजला shower लेने के लिए चली जाती है मिगल भी उसके पीछी भी चाया उसने door lock किया वो भी shower लेता है shower लेने के बाद एंजला ने कहा कि अब मुझे यहां से जाना है यह सब वो नहीं कर सकती मिगल को यह बात सुनकर भुरा लगा पर एंजला जब यहां से जा रही थी तो बातरूम का door ही open नहीं होता यह door खराब था पर मिगल का friend उसे बताना भूल गया था एंजला इसे खोलने का बहुत try करती है मिगल ने भी try किया पर दोनों से खुल नहीं पाता एंजला बातरूम की छोटी सी खिड़की से help मागने की कोशिश करती है पर मिगल ने उसे का कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो अगर हम दोना एक साथ पकड़े गए तो तमाश हो जाएगा वो एक famous writer है तो इस scandal भी बन सकता है मिगल कहता है हमारी situation बहुत ही अजीब है या एक तो comedy हो सकती है या फिर tragedy एंजला ने का कि अगर हम safely हाँ से निकल गए तो एक comedy होगी अगर मेरे parents को पता जल क्या तो एक tragedy में convert हो जाएगी मिगल पुछता है कि तुमारे father क्या करते है एंजला ने का कि वो military में है उनका नाम उसने उसे बताया तो मिगल उन्हें जानता था एंजला की बड़ी sister को भी हो जानता है उन दोनों में 17 years का difference है मिगल कहता है कि जब वो acting class में थी तो हम दोनों friends हुआ करते थे वो actual में उसे like करता था पर उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं हुआ मिगल बहुती वरीड था कि उसकी wife police को बुला लेगी उसे एक writer के story याद आये writer हमेशा अपनी wife पर cheat करता था एक दिन वो घर पर ही नहीं आया उसकी wife को पता था कि किसी और लड़की के साथ है फिर भी उसने police को call कर दिया कहा कि terrorist लोगों ने मेरे husband को kidnap कर लिया है जब वो writer next दिन उठा तो अपने आपको उसने directly news पर पाया यह सब बहुत ही funny बन गया था उसकी wife ने उसे एक lesson teach करने के लिए इस सब किया था मेगेल कहता है कि तुम्हारी dad और sister में कभी भी बनती नहीं थी वो अमेशा fight करते थे एंजला ने कहा कि वो अब भी करते है actually एंजला ने अपनी sister से ही मेगेल का number लिया था मेगेल कहता है एक बार मैंने उसे पताया था कि मैं उसे like करता हूँ पर उसने मुझे reject कर दिया था अगर उसे पता चला कि हम दोने किस situation में है तो मैं wonder करता हूँ कि वो करेगी क्या आज कल एंजला की sister ये बड़ी actress बन चुकी है एंजला कहती है कि मेरी sister को लगता है कि तुम बहुती overrated writer हो मेगेल को इस सुनकर भुरा लगा पर हो कहता है एक overrated writer ही इसको अपना career बना सकता है एंजला बुशती है लोग क्या कहते है क्या तुमें इससे कुछ भी फरक पड़ता है मेगेल बुशता है क्या अब भी तुम मेरा interview ले रही हो मैं तुमें सब answers दूँगा पर ये interview किस तरीके से end होती है इस पर ही depend करेगा उससे touch करने वाला था पर एंजला उससे दूर जाकर वेटी एंजला कहती है तुमारे novels बहुत ही अजीब तरीके से थे पर फिर भी उन्हें बहुत सारे awards वगिरा मिले है मेगेल कहता है novel लिखते हो लोग बहुत ही ज़धा time लेते मैंने इसे professionally लिखा था हर रोज में कुछ target रखकर इसे complete कर ही डालता था मेगेल एंजला से कहता है कि फिर से try कर कर देखो तुमारी आवाज सुनकर तुम्हें help करने के लिए कोई भी आदमी आ सकता है सुन्दर लड़की देखी नहीं और हर आदमी उसे help करना चाहता है आवाज देने के बाद भी उसे कोई भी सुन नहीं रहा था मेगेल फिर से एंजला के पास आ गया उसे कहती है मुझे सिर्फ यहां से जाना है उसके साथ कुछ भी नहीं करना चाहती एंजला फिर से डोर को ओपन करने की कोशिश करती है मेगेल कहता है कि जब अभी यंग होती हो तो लगता है कि इस लाइफ में कुछ पॉइंट है वो अपनी लाइफ कुछ अलग तरीकिसे जी लेंगे पर बात में पता चलता है कि लाइफ में बहुत सारी चीज़े पॉइंट लिस थी इसमें कोई भी मिनिंग नहीं था हर एक कि कोई ना कोई तो प्रायोरिटी होती है मेगेल एंजला से पुछता है कि आज सेटर्ट है अगर तुम घर पर होती तो क्या करती कि आपने फ्रेंज के साथ बाहर जाती एंजला को इस सब चीज़े पसंद नहीं है वो गहती है कि मैं बुक्स रीड करती मेगेल को जो बुक्स पसंद है यही एंजला ने भी पड़ी हुई है पर मेगेल गहता है हम दोनों के व्यूज इस पर मेगेल है फ्रस्टेड़ हो रहा था वो गहता है हम दोनों ही आए हम दोनों में एक टेंशन है अगर हम कुछ भी नहीं करते तो टेंशन बढ़ता जाएगा सब कुछ हो जाने के बाद शायद हम एक दुसरे को डिजार नहीं करेंगे पर फिर भी एट्रेक्शन बहुत ही इंपोर्टन्ट है मिगेल भी अब जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना चाहता था उसे बुरा लगता है कि वो सोच क्या रहा था वो एक ओल्ड मैन है कोई भी यंग लड़की उसके साथ इंटिमेट नहीं हो सकती वो कहता है कि मेरी वाइफ को मैं बहुत प्यार करता हूँ पर फिर भी कभी कभी आपको आइसोलेशन की जरूरत होती है हम दोने यहाँ पर इस तरीके से एक साथ है अगर हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ पर फिर भी लोगों को लगेगा यह कुछ ना कुछ तो हुआ है यह उसे एक ट्रैजेडी की तरह लगता है एंजला फिर उसके पास आगे और यह दोनों इंटिमेट हो जाते है इसके बाद एंजला को थोड़ी सी भूक लगी थी इस पर मेगिल कहता है मुवीज में मुझे लोगों को कुछ ना कुछ खाते देखना अच्छा लगता है उसने अभी अभी एक एक एक्शन मुवी देखी थी जो बहुत ही फास्ट थी पर अचानक से उसमें एक आदमी का खाना खाते हुए सीन आ गया उसे लगता है कि उस सीन में एक पीस था एक रियालिटी थी वो बताता है यह राइटिंग भी इसी तरीके से होती है जिस तरीके से जो भी फैक्स है हमें उस तरीके से बताने चाहिए जितना आप रियल लिखोगे उतना ही लोगों को अच्छा लगेगा एंजला अपनी व्राइटिंग से वर्ल्ल चेंज करना चाहती थी पर मिगेल कहता है वैसा कुछ भी नहीं होता तुम सिर लोगों के लिए अच्छा लिखने का ट्राय कर सकती हो बाकि कुछ भी तुमारे हाथ में नहीं मिगेल की व्यू से बहुत सारे निगेडियो हते है वो एंजला से हमेशा इस तरीके से बात कर रहा था कि उससे बहुत ही ज़ादा छोटी है वो अल्मोस्ट एंजला को डाट रहा है इस तरीके से उससे बात कर रहा था एंजला को इस पर गुसा आ गया वो गहती ही मुझे सब लोग इसी तरह के से ट्रीट करते हैं तुम सिर्फ बड़े हो तुम्हें experience है इसका मतलब यह नहीं कि तुम सही हो तुम्हें क्या लगता है यहावर मेरा आना यह तुमने चूज किया था मैं भी तुम्हें चूज कर सकती हो शायद मुझे भी कुछ न कुछ डिफरेंट चाहिए था इसलिए मैं यहाँ पर आई एंजला का गुसा शांत होने के बाद मिगेल कहता है कि इसे को आवाज लगा कर देखो पर फिर भी कोई भी सुन नहीं पा रहा था एंजला कहती है कि जब मैं छोटी थी तो इस तरीके से प्रिटेंड करती थी यह मैं एक सिलिब्रेटी हूँ मेरा इंटर्व्यू चल रहा है और आईनी के सामने हमेशा इसी देखती रहती थी मिगेल कहता है लोग अपने आपको जैसे है इस तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर बाते इसलिए कुछ न कुछ जादा पावर हूद बनने की कोशिश करते है यह बाद एंजला ने भी रियलाइज की थी और इसके बाद उसने मीरर के सामने इस तरीके से प्रिटेंड करना छोड़ दिया सब्जेक को चेंज करने के लिए मिगेल गयता है क्या तुम्हें मुवी देखनी है एंजला पुछ थी कि हम कैसे देख सकते है मिगेल ने फिर उसे स्टोरी बताना स्टार्ट किया वो गहता है कि एक फैमिली थी मदर फादर और उनका एक बेटा था एक दिन अचानक से बेटे ने अपने बेट से उठना बन कर दिया पहले तो पैरेंट्स को लगा था कि शायद इस स्कूल नहीं जाना चाहता तो उसने साइकोलोजिस से उसकी बात करवाए पर फिर भी बेटा मानने नहीं वाला था साइकलोजिस ने पैरेंट से का कि इस तरीके से आप प्रिटेंड कीजिए कि सब कुछ चीज़े बहुत ही नॉर्मल है बहुत दिन बित्ते गए पर फिर भी अपने बेड़ से उठा ही नहीं फादर और मदर ने फिर डिसाइड किया कि हम इसे लेकर कही वैकिशन पर जाएंगे यह अलग-अलग प्लेसे स्वर घुमे गुमते गुमते एक जगा पर मेला चल रहा था इस मेले में अपने बेटे को बेड़ बरी लेकर गए वहाँ पर एक लड़की से उसने बात कि वह लड़की भी उसके प्यार में पड़की उनका बेटा फिर भी बेड़ से उठा ही नहीं उस लड़की को बहुत बुरा लगा और वह भी फिर बेड़ में रहने लगके यह बात देखकर सारे विलेजवालों को लगा कि शायद विमारी कंटेजेस हो सकती है उन्हें यहाँ से बाहर निकाल दिया गया और भी थोड़े दिन बीथ गए एक रात आई जो बहुत ही ब्यूटिफूल थी मदर और फादर एक दुसरे की कंपनी एंजॉय कर रहे थे वो दोनों जंगल में गए और एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गए जब वो वापस आय तो उनका बेटा बेड़ से उठकर कही चला गया था उन दोनों ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश की पर उन्हें ओ कही भी नहीं मिला एंजला बोशती है क्या इस स्टोरी की इंडिंग साड है मुझे तुमें क्यों सुना रहे हो मेगल उसे बता था कि मदर ने अपने बेड़े को ढूणने की बहुत कोशिश की थी उसे मिला नहीं पर इस बात से ओ खुश थी उसका बेटा इस तरीके से रह रहा था इस बात से ओ तंग आ चुकी थी उसे जो फिलिंग सा रही थी इस वज़े से उसे गिल्टी लग रहा था स्टोरी की तरह ही हमने आज जो भी किया एक गलत था हमें इसके बारे में गिल्टी तो लगेगा ही पर ये अब हो चुका है इसके बारे में जादा सोचना सही नहीं इसके बाद अगर हम फिर से कभी मिले तो तुम मुझे इग्नोर कर दोगी तुम्हें गिल्टी तो लगेगा पर यही करना सही होगा इसके बाद थोड़ी दिर में मिगेल को किसी का आवाज आया उस आदमी को बुला कर गहता है कि प्लीज मेरे फ्रेंड को कॉल करो मैं यहाँ पर फर्स चुका हूँ थोड़ी दिर में मिगेल का फ्रेंड भी वहाँ पर पहुझ गया जिस तरीके से मिगेल ने कहा था कि तुम मुझे अन देखा करकर यहाँ से चली जाओगी उसी तरीके से एंजला यहाँ से चली के जाने से पहले एंजला ने उसे का कि यह सिर्फ एक इंसिडेंट था इसी तरीके से मैं उसे ट्रीट करूँगी मुझे इसके बारे में कोई भी बुरा नहीं लगएगा यह सिर्फ उसके लिए एक experience था इसी के साथ एक movie end हो जाती है अगर हम इस तरीके की hangout movies देखे तो इसमें सिर्फ character को और भी ज़्यादा जान देना उनके साथ conversation enjoy करना यही सिर्फ एक point होता है तो इसे टाइब कि आज कि हमारी movie थी अगर आप को explanation अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजएगा मैं बहुत सारे movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजए और bell notification icon दाने मन भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया